वेल, मुझे ये तो नहीं पता कि आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, पर मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है पैसा कमाना और पैसे को मल्टीप्लाई करना। वेल, जब से हमने ये फाइनेंशियल एजुकेशन के ऊपर सीरीज शुरू करी है, आप लोग प्रोएक्टिव हो गए हो, आप लोग सवाल पूछ रहे हो, आप लोग कमेंट्स में जो चीजें पूछ रहे हैं इससे पता लग रहा है कि आप लोगों का भी इंटरेस्ट आ रहा है फाइनेंशियल एजुकेशन के ऊपर, आप लोग और सीखना चाहते हो। तो आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसा सिखाने वाला हूं जिससे अभी तक आपने compounding को समझा है ना, compounding आपने समझा कि कितनी पावरफुल है। आज मैं आपको बताऊंगा उस compounding को आप डबल स्पीड से कैसे यूज करोगे पैसे को मल्टीप्लाई करने के लिए। काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है और जो अभी मैं आपको बताऊंगा इसे अप्लाई भी करना है। देखिए, फाइनेंशियल एजुकेशन में जो भी आप सीख रहे हैं ये सारी प्रैक्टिकल इंफॉर्मेशन है। जो लोग इसे अप्लाई कर रहे हैं वो लोग अमीर बन रहे हैं and they will become real millionaires in life. और जो लोग इसे फॉलो नहीं करेंगे वो वहीं के वहीं रहेंगे। तो चॉइस आपकी है, बट जो मैं आप बताने वाला हूं इसे बड़े ध्यान से समझिएगा। देखिए, अभी जो मैं पहला कंसेप्ट डिस्कस करूंगा ये हमारे ओवरऑल इंडिया के लिए और हमारी इकॉनमी के लिए तो उतना अच्छा नहीं है। सच्चाई है, ये फैक्ट अभी मैं आपके साथ जो शेयर करने वाला हूं, हमारी इकॉनमी के लिए वो अच्छा नहीं है। तो बताते हुए मुझे थोड़ा बुरा भी लगेगा, बट एज एन इन्वेस्टर वो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है जानना। आपका एज एन इन्वेस्टर फायदा हो सकता है इस इंफॉर्मेशन को जान के, और इसे आप अपने फेवर में यूज कर सकते हो। पूरे इंडिया के लिए वो अगेंस्ट में जा रहा है, बट आप एज एन इन्वेस्टर इसे अपने फेवर में यूज करेंगे। वो क्या है समझते हैं। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं उस कंसेप्ट की कि हमारा जो इंडियन रुपी है उसे हम कंपेयर करेंगे डॉलर के साथ, क्योंकि अभी पहला कंसेप्ट आप समझ लेंगे तो दूसरे कंसेप्ट पे जब हम पहुंचेंगे आपको पता लगेगा पैसा डबल स्पीड से कैसे मल्टीप्लाई होगा। तो हम जब रुपए की बात कर रहे हैं और हम डॉलर के साथ कंपेयर कर रहे हैं, आज से 10 साल पहले चले जाओ, गूगल पे सारा डेटा अवेलेबल है। आज से 10 साल पहले जो हम आज एक डॉलर की बात कर रहे हैं, एक डॉलर की वैल्यू तकरीबन तकरीबन 45 रुपए के आसपास थी। तो जो 45 रुपए की वैल्यू थी, आज अगर हम देखें 2021 में तो वो 75, 75 रुपए के आसपास हो चुकी है। आप देखो यहां पे जो इंक्रीमेंट हुआ है यही 65% का हुआ है। अब ये वाला कंसेप्ट ध्यान रखना जो मैं अभी बता रहा हूं, 65% की इंक्रीमेंट हो गई वैल्यू के अंदर, डॉलर बढ़ गया, रुपया टूट गया। अब ये देखो इंडिया के लिए अच्छी बात नहीं है, बट आप इसे अपने फेवर में कैसे यूज करने वाले हो मैं बताऊंगा अभी। तो ये आपको एक कंसेप्ट समझ आया कि पिछले 10 साल में जो चल रहा है वो हम देख रहे हैं। अब सेकंड कंसेप्ट को समझते हैं। हमने compounding की बात करी थी। अब compounding में हमने समझा था कि अगर आपको रिटर्न्स मिले आपकी investment पे 12% की, 14% की, 15% की, तो भैया कमाल हो सकता है। आप उसे जब अपने फेवर में यूज करोगे तो आपका दस हजार रुपए दस लाख रुपए बन सकता है। अब ये compounding आपने समझा, ये आपको समझ आ रहा है कि भैया निफ्टी की अगर हम बात करें, अब ये निफ्टी क्या होता है, सेंसेक्स क्या होता है, you already know, मैं एक ब्रीफ दूंगा आपको और मैं compounding के ऊपर भी अभी बात करने वाला हूं। बट मैं जो compounding के ऊपर अभी आपको बात बता रहा हूं कि आपको जो 12%, 14%, 15% की रिटर्न्स मिलती हैं, ये 10,000 को भी 10 लाख कर सकती हैं over the period of time. तो निफ्टी ने तकरीबन आपको 14 से 15% की एनुअल कंपाउंडेड रिटर्न्स दी हैं। But there is something called Nasdaq, आपने नाम सुना है? अब मैं nasdaq की क्यों बात कर रहा हूं, एस एंड पी 500 की क्यों बात कर रहा हूं, ये क्या है, इसके ऊपर आज हम क्यों बात कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूं। अभी हम शॉर्ट में रखते हैं चीजों को, सिंप्लीफाइड रखते हैं कि आपको समझ आए स्टेप बाय स्टेप सब कुछ। निफ्टी क्या होता है, you already know कि इंडिया की निफ्टी 50 की अगर मैं बात करूं, इंडिया की टॉप 50 कंपनीज जो एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड हैं, उनका जो एक इंडेक्स बनता है जिससे पता लगता है मार्केट ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, उसे हम निफ्टी बोलते हैं। तो ये इंडिया का हो गया। सेंसेक्स में टॉप 30 कंपनीज आ जाती हैं जो कि बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड है, टॉप 30 कंपनीज। ऑलराइट, तो ये तो हो गई इंडियन कंपनीज। इन्होंने आपको दिख रहा है कि चौदह पंद्रह परसेंट के हिसाब से हर साल रिटर्न्स दिए हैं। nasdaq ने भी पिछले 10 साल में 14% से ऊपर की रिटर्न्स दी हैं। बट अब कमाल की बात देखो जो मैं आप बताऊंगा, बड़े ध्यान से सुनना। जब हम किसी चीज को ध्यान से सुनते हैं तो क्या करते हैं, कान थोड़ा आगे ले आते हैं, आगे लेकर आओ, क्योंकि अब कुछ इंपॉर्टेंट है। 14% की रिटर्न और निफ्टी की 14-15% की रिटर्न बराबर नहीं है। क्यों बराबर नहीं है? क्योंकि 10 साल पहले डॉलर तो 45 रुपए का था, अब 75 रुपए का हो गया, 65% तो यही बढ़ गया। तो लोगों की जो investment थी वो भी 65% बढ़ गई यहाँ पे, और उस पे compounding चल रही है। तो रिटर्न्स तो यहाँ पे बराबर नहीं हो सकती, इसे कंपेयर नहीं कर सकते। बट अब एक दुख की बात कि ज्यादातर लोग इंडिया के अंदर ये जानते ही नहीं है कि वो यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब ये यूएस स्टॉक्स क्या है, अभी ये nasdaq समझा देता हूँ। nasdaq 100 की हम बात कर लेते हैं। तो एक ऐसा इंडेक्स हुआ जो बता रहा है कि जो यूएस स्टॉक्स के अंदर nasdaq के अंदर, nasdaq के इंडेक्स है 100 कंपनीज का। आप गूगल की बात करते हो, अमेजॉन की बात करते हो, आप फेसबुक की बात करते हो, आप टेस्ला की बात करते हो, आप एप्पल की बात करते हो, इन कंपनी से मिला के बना है nasdaq. एंड एस एंड पी 500 क्या है? एस एंड पी 500 में 500 कंपनीज आती हैं। अगेन US stock market में जो लिस्टेड है एडोबी आता है। आपने वॉरेन बफे की कंपनी के बारे में सुना, बर्कशायर हैथवे, आपको उसमें इन्वेस्ट करना है, आपको बैंक ऑफ अमेरिका में इन्वेस्ट करना है, ये कंपनीज इसमें आती हैं। अच्छा, ये इंडिया के हिसाब से नहीं चलता थोड़ा। इंडिया के अंदर क्या है कि जो कंपनीज सेंसेक्स में लिस्टेड है वो निफ्टी में भी लिस्टेड है, बट यहाँ पे अलग अलग रहता है। यहाँ पे जो nasdaq में लिस्टेड है वो एस एंड पी 500 में लिस्टेड नहीं है, तो अलग है ये, ठीक है। तो अब सवाल हमारा ये है कि भैया आज हम रुपए को देख रहे हैं कि रुपया डेप्रिशिएट कर रहा है, गिर रहा है, ओके, और हमारा जो डॉलर है वो बढ़ रहा है। रुपया गिर रहा है, डॉलर बढ़ रहा है, और आने वाले टाइम में भी आपको लगता है कि ऐसा कंटिन्यू कुछ टाइम तक तो होगा। तो इंडिया के लिए बुरी बात, एज एन इन्वेस्टर अच्छी बात। क्यों? क्योंकि हम अपना पैसा यूएस स्टॉक्स में लगा सकते हैं। डॉलर के हिसाब से आज हम खरीद रहे हैं, डॉलर का रेट बढ़ेगा तो हमें फायदा होगा। ये तो हुई पहली चीज। दूसरी चीज, स्टॉक का प्राइस भी तो बढ़ेगा। आज हम फेसबुक की बात कर रहे हैं, गूगल की बात कर रहे हो आप, टेस्ला की बात कर रहे हो आप, एप्पल की बात कर रहे हो आप, ऐसी कंपनीज की बात कर रहे हो जिन्होंने तबाही मचा दी। मतलब दुनिया के अंदर जिन कंपनीज ने तबाही मचा रखी है, आज हम उन कंपनीज में investment की बात कर रहे हैं। तो ये आप कैसे कर सकते हो? देखो दो तरीके हैं। अब मैं आपको दोनों तरीके समझा देता हूँ एंड मैं आपको अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर भी कुछ दिखाने वाला हूँ। सो एक मिनट फोन को रख देते हैं, पहले आपको यहाँ पे कंसेप्ट समझा देते हैं कि दो चीज़ें हैं। आप स्टॉक्स में डायरेक्ट investment कर सकते हो कि आप डायरेक्टली स्टॉक्स को खरीद सकते हो, बट आपको ये नहीं पता कि भैया कौन से स्टॉक में पैसा लगाना है, किसमें नहीं लगाना। तो हम बता चुके हैं आपको कि आप passive mutual funds को भी चूज कर सकते हो। mutual funds उनके लिए होते हैं जिनको भैया इतना दिमाग नहीं लगाना, ऑलरेडी एक फंड मैनेजर अपॉइंटेड होता है और वो आपके बिहाफ पे पैसा लगा रहा है। बट जब आप पैसिव फंड्स में पैसा लगाते हो तो passive mutual funds में क्या होता है, इसे भी समझ लेते हैं कि passive mutual funds के अंदर आपका जो पैसा है, जो passive म्यूचुअल फंड में आप पैसा लगा रहे हो, वो डायरेक्टली nasdaq में लग रहा है, nasdaq 100 में लग रहा है, और वो डायरेक्टली S and P 500 के अंदर लग रहा है। तो जो कंपनीज nasdaq 100 के अंदर आती हैं, आपको पता है कि टाइमली चेंज भी होती रहती हैं, तो आपको भी दिमाग नहीं लगाना, किसी फंड मैनेजर को भी दिमाग नहीं लगाना। जो nasdaq में चल रहा है उसके हिसाब से आपका पैसा लगता रहेगा। और nasdaq की रिटर्न्स मैंने आपको बता दी, अप्रॉक्सीमेटली 14% से ऊपर की रिटर्न्स पिछले 10 साल की है, और डॉलर अगेन अप्रिशिएट हुआ है। सो यहाँ पे लोगों को जबरदस्त रिटर्न मिली है जिन्होंने पैसा लगाया होगा nasdaq के अंदर, और खासकर nasdaq पैसिव फंड्स में। अब passive mutual funds की जब मैं बात करता हूँ, सो मैं किसी और की क्या बात करूँ, मैं आपको अपनी investments भी दिखाना चाहूँगा, आपको भी बड़ा मजा आएगा। I will just show you how it goes. So यहाँ पे मैं अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर ही आपको ले जाता हूँ। यहाँ पे मैं एक finity ऐप है, इसे मैं खोल देता हूँ। मैं स्टार्टिंग से दिखाता हूँ आपको। जब आप finity पे आएंगे, I need to just restart the internet, all right, okay. So जैसे आप finity के होम पेज पर आएंगे, आपको सबसे सामने यहाँ पे क्लियरली दिखेगा पैसिव इंडेक्स फंड्स। अब इंडेक्स मैंने आपको बताया कि Nasdaq is an index, S and P 500 is an index, similarly Nifty एक इंडेक्स है, सेंसेक्स एक इंडेक्स है। तो पैसिव इंडेक्स फंड्स में आप जाएंगे तो पैसिव क्यों चाहिए? एक्टिव में आपसे बहुत सारे चार्जेस लिए जाते हैं, वो भी अभी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर इन्होंने बेसिक्स भी आपके लिए बताए हुए हैं। तो अब यहाँ पे सेंसेक्स बैकर्स हैं, निफ्टी बैकर्स हैं।
अभी हम बात कर रहे हैं ग्लोबल इंडेक्सेस की। nasdaq 100 एक ग्लोबल इंडेक्स है, तो आप ग्लोबल इंडेक्सेस पे आ जाइए। अब जब आप ग्लोबल इंडेक्स पे आएंगे, इंडेक्सेस पे आएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पे एक म्यूचुअल फंड है मोतीलाल ओसवाल का, एस एन पी 500 के अंदर आपका investment हो रहा है। यहाँ पे अगेन मोतीलाल ओसवाल का nasdaq 100 के अंदर आपका फंड डायरेक्ट ग्रोथ यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे आप दो चीजें देखिए जो इंपॉर्टेंट है जानने के लिए, एक है एक्सपेंस रेशियो और दूसरा ट्रैकिंग एरर। ये आपको जानना जरूरी है कि जिस फंड के अंदर आप पैसा लगा रहे हो उसके अंदर एक्सपेंस रेशियो कम से कम हो तो आपका खर्चा कम से कम हो रहा है जब आप किसी म्यूचुअल फंड में investment कर रहे हो। फंड मैनेजर आपके लिए काम तो कर रहा है, बट यहाँ पे आपका एक्टिवली मैनेज म्यूचुअल फंड से बहुत कम पैसा लग रहा है और ट्रैकिंग एरर जिसमें कम हो उसमें आप investment कीजिए। तो यहाँ पे आप ट्रैकिंग एरर देख सकते हैं 4.96% का है। ट्रैकिंग एरर का मतलब क्या होता है कि जैसे जैसे nasdaq 100 के अंदर अगर कंपनीज चेंज हो रही हैं तो यहाँ पे भी उसके हिसाब से उन कंपनीज में पैसा लगाया गया हो। तो यहाँ पे कोटक का भी nasdaq 100 fund of fund direct growth plan है, तो आप इसमें भी चाहें तो पैसा लगा सकते हैं। एक्सपेंस रेशियो 0.27% का है, सब कुछ आपके सामने क्लियरली मेंशन्ड है। अब मैंने बोला मैं आपकी, आपको सबसे पहले अपनी investment ही दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं अपने पोर्टफोलियो पे भी चले जाता हूँ। अभी मैंने कुछ ही टाइम पहले इसमें investment करना शुरू किया है। सो मैं अपनी एग्जिस्टिंग एसआईपी दिखाता हूँ। ये मैंने मोतीलाल ओसवाल nasdaq 100, अब nasdaq 100 की मैं बात कर रहा था, तो nasdaq 100 के अंदर मैंने भी अपनी एक यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पचास हज़ार रुपये की एसआईपी यहाँ पे भी शुरू करी है। अब देखिए मैंने पचास हज़ार की शुरू करी है, मैं नहीं कहता आप भी पचास हज़ार की शुरू करो, आप हो सकता है पाँच सौ रुपये की शुरू करो, बट ये पाँच सौ रुपये या पाँच हज़ार या पचास हज़ार से फ़र्क क्या पड़ता है? फ़र्क पड़ता है compounding में। मैंने आपको बताया है कि आप आज पैसे को कंपाउंड होने दोगे तो रिजल्ट क्या आने वाला आपके सामने है। मैं चलो अपनी बात कर लेता हूँ। पचास हज़ार रुपये हर महीने मैं इस एसआईपी में इन्वेस्ट कर रहा हूँ। मैंने एक एग्जाम्पल पहले भी लिया था, बट मान लेते हैं आज मैं इसे छोड़ देता हूँ और ज़्यादा नहीं पचास साल के लिए कंपाउंड होने देता हूँ अपने बच्चों के लिए, फिफ्टी ईयर्स के लिए। और हम ये मान के चलते हैं कि फोर्टीन परसेंट की हमें एनुअल रिटर्न्स मिल रही है। सबसे पहले तो आप यही कमेंट कीजिएगा कि ये पचास हज़ार रुपये पचास साल के बाद चौदह परसेंट की compounding से कितना पैसा हो जाएगा। अब आप जो भी बोलने वाले हैं ना, जो भी अमाउंट आने वाला है, आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि पिछले दस साल में डॉलर सिक्सटी फाइव परसेंट बढ़ा है। आने वाले पचास साल में डॉलर की वैल्यू क्या होगी ये भी दिमाग में रखिएगा और फिर सोचिएगा ये पैसा कितना होगा। थोड़े से होश उड़ेंगे आपके, ज़रूरी है उड़ने, क्योंकि आज मैंने जब ये वीडियो शुरू करी थी ना तो मैंने बोला था कि कुछ आपको कुछ खास बताऊंगा जिससे आप compounding को डबल स्पीड से लेके जाएंगे। सो ये डबल स्पीड से जाने वाली चीज़ है, बहुत कम लोगों के समझ आती है, सबके समझ नहीं आती, बट जिसके समझ आती है वो पैसा कमा रहा है। अच्छा, ये तो मैंने आपको दिखाया कि ये एक छोटी सी investment है, मैं काफ़ी इन्वेस्टमेंट्स करता हूँ एंड वो इन्वेस्टमेंट्स क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है ये इन्वेस्टमेंट्स ना they are making me real rich. ये एक बहुत छोटी सी investment है, मतलब पचास हज़ार रुपये हर महीने मेरे लिए इन्वेस्ट करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मतलब पचहत्तर हज़ार की एस आई पी मैंने finity पे डाल रखी है, it is not a big deal.
बिग डील is मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ, बिग डील is मैं सिर्फ 26 साल का हूँ, बिग डील is कि आज की डेट में मैं जो कर रहा हूँ ना, उससे आने वाले टाइम में जो होने वाला है ना वो बवाल होगा। मतलब ये करोड़ों रुपए और हज़ारों करोड़ों रुपए में अगर आपको पहुंचना है और जाना है ना, तो ये सारी चीज़ें आपको जाननी ज़रूरी है। बहुत कम लोगों को पता होती है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब मेरी investment finity के ऊपर है, आप भी इसे बहुत ईजिली अपने लिए अपने फेवर में यूज़ कर सकते हैं। finity का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके finity पे अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं एंड अपनी एसआईपी शुरू कर सकते हैं। ये एक अच्छी आदत है। अब चाहे वो आपकी एसआईपी पाँच सौ रुपये की हो, चाहे दो सौ रुपये की हो, चाहे दो हज़ार की हो, चाहे दो लाख की हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है अच्छी आदत होने से। सो, पैसे को इन्वेस्ट करना एक अच्छी आदत है, ये मेरा मानना है। आपका क्या मानना है आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। आज की वीडियो कैसे लगी ये भी कमेंट में बताना जरूरी है, क्योंकि इससे मुझे इंस्पिरेशन मिलती है कि मैं आपके लिए इसी तरीके की पावरफुल वीडियोस रेगुलरली बनाता रहूँ। लाइक कर सकते हैं आप इस वीडियो को अपना प्यार देने के लिए। फाइनली फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए कि ऐसी एक भी वीडियो आप मिस ना करें। finity पे अपनी एसआईपी शुरू करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। I will see you in the next video. Till that time you go self made.